जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको एएमसी सेंटर के फुल डॉक्यूमेंट दिखाने वाला हूं इस वीडियो में। और दोस्तों ये भी बताऊंगा कि कौन से डॉक्यूमेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। आपको मैं जैसा कि स्क्रीन पर दिखाऊं दोस्तों, देखो एक एक करके मैं आपको सभी डॉक्यूमेंट इस सेंटर के दिखा देता हूं, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें तो दोस्तों आपके यहाँ पर पंद्रह एक डॉक्यूमेंट हैं इस सेंटर में, और कौन से डॉक्यूमेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट होंगे जो आपको बनवाने हैं भर्ती से पहले, क्योंकि क्या होता है कि काफ़ी भाई भर्ती में चले जाते हैं और कुछ डॉक्यूमेंट लेके नहीं जाते हैं, जिसके चलते दोस्तों उनको भर्ती से बाहर होना हो जाते हैं, ठीक है, और उनका नुकसान हो जाता है। वो जाते हैं, पैसा लगाते हैं, अपना खर्चा होता है, और एक डॉक्यूमेंट की वजह से दोस्तों उनको भर्ती से बाहर कर देते हैं और फिर वो निराश होते हैं और बोलते हैं कि यार ये डॉक्यूमेंट रह गया, इसके चलते हमें बाहर कर दिया। तो मैं आपको यहाँ पर एक एक करके वो डॉक्यूमेंट बताऊँगा कि कौन से डॉक्यूमेंट आपके लिए ज़रूरी होंगे, और यहाँ पर दोस्तों मैं पूरी जानकारी आपको दे देता हूँ, ठीक है। एएमसी सेंटर की भर्ती आपको दोस्तों पता होगा पंद्रह नवंबर से आपकी भर्ती है, तीस नवंबर तक आपकी भर्ती चलेगी, ठीक है। कौन कौन सी इसमें ट्रेड रहेंगी आपको मैं बता देता हूँ, जैसे कि आपकी एनए की है, इसमें जीडी की है, और साथ ही साथ इसमें ट्रेडमैन और दोस्तों क्लर्क की भर्ती आपकी होगी, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर आपकी ट्रेडमैन की टोटल वैकेंसी बता दी है, ठीक है। और स्क्रीन पर ये वीडियो जो आपको दिख रही है, आप इस वीडियो को चेकआउट कर लेना, आपको पता चलेगा कि जो आपकी भर्ती है कब से स्टार्ट है, क्या प्रोसेस है, हमने आपके लिए पहले ही बनाकर चैनल पर डाल दी है। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं दोस्तों डॉक्यूमेंट की, तो नंबर टू डॉक्यूमेंट दोस्तों ये है, इसमें आपके कुछ यहाँ पर भर्तियों के बारे में बताया गया कि आपकी एनए, क्लर्क, जीडी, ट्रेडमैन और म्यूजिशियन और स्पोर्ट्समैन की भर्ती किस हिसाब से चलेगी, ठीक है, जो स्क्रीन पर आपको शो हो रहा है। और कुछ यहाँ पर आपके दोस्तों फिजिकल के बारे में बताया गया है कि जो आपका फिजिकल किस हिसाब से होगा, ठीक है, वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पर आ जाता है कि जो हमारी काफ़ी बार पूछते हैं सर हमारी एज लिमिट कितनी रहेगी, कितने के बीच में काउंट की जाएगी, कौन सी ट्रेड के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बता दिया कि आपकी एनए के लिए कितनी रहेगी, जो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, क्लर्क के लिए कितनी रहेगी, एजुकेशन क्या रहेगी, ठीक है। और यहाँ पर हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं तो दोस्तों यहाँ पर और भी आपको मिल जाता है कि आपकी जीडी के लिए कितनी रहेगी, ठीक है। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपकी ट्रेडमैन और म्यूजिशियन के लिए कितनी रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, ठीक है, यहाँ पर आप पूरा चेकआउट कर सकते हैं। फिर दोस्तों नेक्स्ट नेक्स्ट जो मैं यहाँ पर आपको बताऊँ, काफ़ी भाई पूछते हैं सर फिजिकल जो फिटनेस क्या होता है। देखो फिजिकल फिटनेस टेस्ट में दोस्तों आपके यहाँ पर मैंने आपको हर वीडियो में बताता हूँ, पहले आपकी रनिंग होती है, उसके बाद दोस्तों आप पे बीम लगवाते हैं। बीम भी दोस्तों आपको एक्सीलेंट में आपके दस आते हैं और दस में दोस्तों आपको चालीस नंबर मिलते हैं। और यहाँ पर आप जैसे ही डाउन जाते हो तो उस हिसाब से दोस्तों आपको नंबर दिए जाते हैं। फिर आपको दोस्तों एक गड्ढा दगवाते हो नौ फीट का, फिर यहाँ पर जिगजैग बैलेंस आता है, रीमार्क में आप पास हो जाते हो, ठीक है। ये सभी ट्रेडों के लिए होता है आपका जीडी, क्लर्क, ट्रेडमैन और म्यूजिशियन वाले भी करते हैं इसको। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के बारे में आ जाता है कि आपकी हाइट कौन सी स्टेट के अनुसार होती है। तो एक भाई का मैसेज आया था कि सर मैं यूपी से हूँ और मेरी हाइट कितनी लेंगे, तो मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ। देखो यहाँ पर आप देखोगे यूपी और यहाँ पर जो इस कॉलम को शो कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाइट मांगी जाती है, ठीक है, पंजाब, हरियाणा और यूपी, राजस्थान जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, दिल्ली। और यहाँ पर बाकी आप देख सकते हैं आपकी चेस्ट है और वेट भी किस अनुसार लेते हैं भर्ती में, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन के ऊपर बता देते हैं कि जिनके पास पिताजी का रिलेशन होता है उनको दोस्तों यहाँ पर हाइट में दो सेंटीमीटर की, चेस्ट में एक सेंटीमीटर की, वजन में दो किलो की छूट मिलती है, ठीक है। और भी यहाँ पर कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन है जिनके पिताजी एक्सपायर हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, और भी यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, उनको भी छूट मिलती है। और जिनके पास दोस्तों स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट हो, होता है उनको भी यहाँ पर छूट दी जाती है। और यहाँ पर कुछ और ख़ास है नहीं। फिर हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। इसमें दोस्तों आपकी प्योरिटी के बारे में बताया गया कि आपको किस हिसाब से प्योरिटी मिलेगी सेंटर में। अगर दोस्तों आपका यहाँ पर देखोगे अदर सेंटर है, अदर रेजिमेंट या क्रॉप्स है, तो आपको यहाँ पर फोर्थ प्योरिटी मिलती है। और जिनके पिताजी और भाई का सेंटर यही है तो उनको थर्ड प्रायोरिटी मिलती है। बाकी फर्स्ट और सेकंड आप चेकआउट कर सकते हैं कि किसको मिलती है, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपकी आपके नंबरों के बारे में आ जाता है कि आपको कौन सी, अगर आपके पास पिताजी का सेंटर है और उसका ही रिलेशन है तो आपको बीस नंबर मिलेंगे। और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, और स्पोर्ट्स पे जिस पर सर्टिफिकेट है उनको वहाँ पर किस हिसाब से नंबर मिलेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर उनके जिनके पास N C C A B C होता है उनको कितने नंबर मिलते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट पेज दोस्तों यहाँ पर आपके लिए ये है, यहाँ पर एफिडेविट के बारे में बताया गया है। फिर नीचे यहाँ पर दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देता हूँ एक बात जो हर कोई बंदा पूछता है, भाई पूछता है, सर हमें ये बताओ हमारे पास डी एस सी का सर्टिफिकेट है तो क्या हम इस भर्ती में जा सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देखोगे तो इन्होंने क्लियर मना कर दिया, जिनके पास डीएससी या अदर कोई भी डिफेंस का सर्टिफिकेट होगा तो हम उनको अलाउ नहीं करेंगे, हम उनको नहीं लेंगे, वो वैलिड नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और जो आपका रिलेशन है उन उसके ऊपर वाटर मार्क होना चाहिए, जैसा कि आप किसी भी सेंटर से बिलोंग करते हो, एएमसी या थ्री एम ई या कुमाऊँ, ठीक है, या महार। और नीचे दोस्तों यहाँ पर स्पॉन्सर सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, यानी कि आपको कल वीडियो मिलेगी इसके ऊपर, आप चेकआउट कर लेना उस वीडियो को कि कैसे बनवाएं। फिर यहाँ पर कुछ और आपकी जानकारी दी हुई है। यहाँ पर आप देखोगे बॉडी टैटू के बारे में बताया गया है, ऊपर डिस्चार्ज बुक के बारे में बताया गया है, ठीक है। और यहाँ पर हम नीचे चेकआउट करें, एनसीसी के बारे में बताया गया है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके स्पोर्ट्स के बारे में बताया गया है, ठीक है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी से चल जाता है या स्टेट से चलता है या नेशनल इंटरनेशनल से चलता है, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको बता दूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोविड की कुछ जानकारी दी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर आपको कौन से जो मैंने आपको बताए थे कि जो मेल करने हैं वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि कौन सी जीमेल आईडी पर आपको डॉक्यूमेंट मेल करने हैं, वो भी आपको वीडियो स्क्रीन पर शो हो रही है, चेकआउट कर लेना। और मेल अभी तक आपने नहीं किया यानी कि रजिस्ट्रेशन तो कर देना, ठीक है। और फिर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर आपके वेरिएशन चलता है दोस्तों एक साल का, मैं आपको बता देता हूँ आपकी डेट ऑफ बर्थ में, ठीक है। तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप तीन सौ पैंसठ डेज का आपका वेरिएशन चलता है, यानी कि डेट ऑफ बर्थ में आपका चलता है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ और आपकी जानकारी दी हुई है, वो भी आप रीड कर सकते हैं, ये कुछ आपका काम का नहीं है। फिर दोस्तों यहाँ पर आ जाता है आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट, ठीक है, जो कि आपको लेके जाना एफिडेविट होता है दोस्तों, नॉन जुडिकल स्टैम्प पेपर का। ये हर बच्चे को लेके जाना चाहिए, अपने ही कोर्ट से बनवा लेना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपका आ जाता है स्पॉन्सर सर्टिफिकेट, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे बनता है और इसका क्या काम होता है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके लिए ये डॉक्यूमेंट भी ज़रूरी है, आप इसे भी बनवा के लेके जा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका नाम, आपके पिताजी का नेम और यहाँ पर आपका एड्रेस, और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताऊँ तो आपके यहाँ पर सिग्नेचर और यहाँ पर आप पार्षद या सरपंच से भी मोहर और सिग्नेचर करवा सकते हैं। फिर यहाँ पर दोस्तों कोविड, ये भी बहुत आपके लिए इम्पोर्टेंट होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको हर वीडियो में ये नहीं बताता हूँ, पर दोस्तों ये कंपलसरी है कि अब आपको कहीं भी अगर आप भर्ती में जाओगे तो आपको नेगेटिव रिपोर्ट अपनी लेके जानी है किसी भी सेंटर में, अगर आप भर्ती के लिए जा रहे हो या मेडिकल के लिए जा रहे हो या एग्जाम के लिए जा रहे हो, ठीक है। और फाइनल डॉक्यूमेंट दोस्तों नो रिस्क सर्टिफिकेट, ये चैनल पर वीडियो पर ही है, चेकआउट आप कर सकते हैं, वीडियो भी आपको शो हो रही है। तो दोस्तों ये कुछ डॉक्यूमेंट थे जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये आपको लेके जाने हैं और पूरे PDF फाइल आपको एएमसी सेंटर की हमने दिखा दी है, तो इस हिसाब से है। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। जय हिंद।